नमस्कार दोस्तो आपका अपने चैनल मनोज गुप्ता अकेडमी में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम कच्छा आठवी इतियास और नागरिक सास्तर के पाठ चौदा महाराच्र राजिका निर्माण इस पाठ का स्वाध्य अर्थात प्रेस्वत्तर करने वाले हैं सो दोस्तो अभी तक आप लोगो ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब और चैनल लाइप कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर कीजिए इसमें है पाठ 14 महाराच्र राजिका निर्माण इसका हम स्वाध्याय कर रहे हैं पहले प्रस्ण में क्या दिया गया है दिये गए विकल्पों में से उचित विकल्प चुनकर कसन कुन लिको तो पहला प्रस्ण है एक माई 1960 हिस्वी को खाली जगा राजिका निर्माण हुआ इसके अप्सन में दिया गया गोवा, करनाटक, आंधर प्रदेश और महाराच्रा इसके उत्तर में आएगा महाराच्र एक माई 1960 हिस्वी को महाराच्र राजिका निर्माण हुआ दुसरे कथर में दिया गया है मुंबई नगर निगम में मुंबई सहीत संयोक्त महाराष्ट का प्रस्ताव खाली जगा ने रखा पहला है गवत रैं माड़ खोल कर दुसरा है आचारे अत्रे तीसरा है दवा पोददार और चोथा है संकर राव देव तो इसके उत्तर में आएगा आचारे अत्रे मुंबई नगर निगम में मुंबई सहीत संयोक्त महाराष्ट का प्रस्ताव आचारे अत्रे ने रखा तीसरे कथर में क्या दिया गया है महाराष्ट के प्रथम मुख्यमंत्री के रूप में खाली जगा ने दाई तो संबाला प्रस्न करते हैं दूसरे प्रस्न में क्या दिया गया है निम्न कत्नों को पारण सर्च करो पहला कत्न क्या है सैयोग्त महाराष्ट समीति का गठन किया गया इसके उत्तर में आएगा पहला पॉइंट है मराठी भासी समग्र जन्ता का एक राज स्थापि करने की मांग 1903 इस्वी में नाकूर समझोते में की गई दुसरा है मुंबई सहीद सैयुक्त महाराश राज के इस्थापना को केंद्र सरकार की ओर से कोई आश्वासन नहीं मिल रहा था किसरा है अनेक सभाओं जुलूसों और हर्तालों के द्वारा सैयुक्त महाराश की मांग के लिए संगर्शत तीब्र होता गया और चोथा है सैयुक्त महाराश की मांग की समस्या गंभीर होती गई जिसके कारण पूरे राज में असंतो दतक रहा था ऐसी इस्तिती में 6 परवरी 1956 इस्वी को केसर राव जेधे की अध्यचता में पूरे में हुई सभा में सैयुक्त महाराश समीती का गटन किया गया दोस्तों अब हम अगला प्रस्न करते हैं दूसरे प्रस्ण में क्या दिया गया है, संयुक्त महाराष्ट के अंधोलन में समाचार पत्रों की भूमी का महतपोन थी, तो इसके भी उत्तर में चार पड़ दिया गया, पहला क्या है, संयुक्त महाराष्ट के अंधोलन के समय में, प्रभोधन, केशरी, सकाल, नवाकार, आ आती समाचार पत्रों के माध्यन से संयुत महाराष्ट के आंदोलन के विशे में जानकारी दी जाती थी। दुसरा है आचार यत्रे के मराठा समाचार पत्र ने आंदोलन के समय में उलेखनी यकारे किया। किसरा है बाला साथ ठाकरे ने मावडा उपनाम से नव्यू तथा मार्मिक के माध्यन से कार्टून बनाकर जन अंदोलन को व्यापक बनाया। चोथा है संयुक्त महाराष्ट संबंदी भूमिका जनता की इच्छा आंदोलन लोगों में व्यापत संतोस आदी के विशे में जानकारी देकर समाचार पत्रों ने बड़े पहमाने पर जन जागरिती लाने का कारे किया। इस प्रकार इस अंदोलन को व्यापक बनाने में समाचार पत्रों की भूमिका मातपून थी। इस प्रिष्ट भूमि पर 28 जुलाई 1946 सिव को मुंबई में संकर देवराय की अध्यर्चता में महाराश्ट एकी करण परिसद का आयोजन किया गया। तिसरा है इस परिसद में मराठी भासी प्रदेशों को मिला कर एक प्रांथ बराने की मांग की गई। और चौता है इस मराठी भासी प्रांथ में मुंबई मध्य प्रांथ का मराठी भासी छेत्र मराठ वाड़ा तथा गो मन तक को मिलाने का प्रस्ताव पारित किया गया। तो दोस्तों आप हम अगला प्रस्न करते हैं क्या दिया गया दूसरे प्रस्न में सैयुट महाराष्ट समिती का योगदा। इसके उत्तर में आएगा सैयुट महाराष्ट के स्थापना में सैयुट महाराष्ट समिती ने निल्लिकित योगदान दिये हैं। उसमें से पहला है सायूंत महाराष्ट अंदोलन को महाराष्ट के गाओं और देहातों तक पउचा दिया, दूसरा है यह इस पस्ट हो जाने पर कि मुंबई महाराष्ट को नहीं मिलने वाली है, संयुक्त महाराइश्ट समिती ने बड़े पैमाने पर आंदोलन और प्रदर्शन करके जनमत को जागरित करने का कारे किया संयुक्त महाराइश्ट समिती ने बड़ी सफलता प्राक्त करके यह दिखा दिया कि जनमत संयुक्त महाराइश्ट के पच्छ में है और चोथा है प्रतापगर पर छत्रपती सिवाजी महाराइश्ट की अस्वारोड प्रतिमा का नावरण करने के लिए आये प्रदान मंत्री नेरु के विरुद्ध समिती के कारेकरताओं ने जोरदार प्रदर्शन किया परिणाम सरुक केंद्र सरकार संयुक्त महाराइश्ट का निर्माण की मांग के अनुकूल हो गई दोस्तों अब हम अगला प्रशन करते हैं क्या दिया गया चोथे प्रशन में निम्ने संकल्पना चित्रप्र न करो सहिनुक्त महाराच समिती के सचीव का नाम बताना है अध्यच का नाम बताना है और उपाध्यच का नाम बताना है तो सहिनुक्त महाराच समिती के सचीव का नाम है S.M. जोसी अध्यच का नाम है कॉमरेट स्रीपाद अमरिट डांगे और उपाध्यच का नाम है डॉक्टर क्रेन रा नर्वडी सो दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो वैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखके बताईए ताकि हम इसको और भी जादा इंप्लिमेंट कर सके और भी जादा अची तरीके से बना सके और दोस्तों इस सेनल को लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार दोस्तों